मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी की अध्यक्षता में बुलाई गई BJP जिला अध्यक्षों और पार्टी पदाधिकारियों के साथ ही बोर्ड और कारपोरेशन के चेयरमैन की बैठक में आगामी विधानसभा चुनाव की तैयारी को लेकर मंथन हुआ। पार्टी पदाधिकारियों को बूथ को मजबूत करने और लोकसभा चुनाव में जहां कमी रही उसमें सुधार के निर्देश दिए गए। मुख्यमंत्री ने बोर्ड और कारपोरेशन के चेयरमैन से फीडबैक लिया और विभाग में उन्हें आ रही परेशानियों की जानकारी भी ली। हैफेड के चेयरमैन कैलाश भगत से खास बातचीत हुई। एसोसिएट एडिटर अनिल कुमार ने की, दिखा रहे हैं आपको।
मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी द्वारा जिला अध्यक्षों, पार्टी पदाधिकारियों और बोर्ड एंड कारपोरेशन के चेयरमैनों की बुलाई गई बैठक में किन मुद्दों पर चर्चा हुई है, इस समय मेरे साथ हैं हैफेड के चेयरमैन कैलाश भगत। इनसे जानते हैं कि आज की बैठक में किन मुद्दों पर चर्चा हुई है। जी,
सबसे पहले तो आपका हैफेड के अंदर आने पर स्वागत है। आज माननीय मुख्यमंत्री जी ने सभी कारपोरेशंस के चेयरमैन की मीटिंग ली और उसके अंदर सभी चेयरमैन्स को अपनी अपनी दिक्कत कोई भी है उसको कहने के लिए ये बताया कि आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है, कोई कमी महसूस हो रही है तो आप बताओ। तो हर चेयरमैन ने जो किसी चेयरमैन को ये लगा कि मेरे डिपार्टमेंट के अंदर ये दिक्कत आ रही है तो वो उनको बताया गया। उन्होंने साथ के साथ इस चीज़ का आश्वासन दिया कि किसी भी गरीब आदमी को, आम आदमी को, व्यापारी को, जिम्मेदार को कहीं भी किसी तरह की दिक्कत ना आए और इसको साथ के साथ इन कामों को जल्दी से जल्दी निपटाया जाए।
भगत जी, आज की बैठक में संगठन मंत्री भी थे, तो संगठन मंत्री ने भी कोई दिशा निर्देश दिए हैं क्या?
हाँ, आज की बैठक के अंदर हमारे माननीय संगठन मंत्री भी थे। उन्होंने पहले भी haryana प्रदेश के अंदर पिछले इलेक्शन में भी पूरी सेवा करने का काम किया। उन्होंने सारे चेयरमैन को आदेश दिए कि आप सभी लोग एक अच्छे तरीके से काम करो जिससे आम आदमी, आम जनता, किसान सब प्रसन्न हों। और माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा जो योगा दिवस 21 जून को मनाया जाता है उसको बहुत अच्छे ढंग से मनाने का आप काम करो।
भगत जी, जिस तरह भी आपने बताया कि संगठन मंत्री ने भी चेयरमैनों को और पार्टी पदाधिकारियों को दिशा निर्देश दिए हैं, तो अब विधानसभा चुनाव को लेकर क्या तैयारियां हैं?
विधानसभा चुनाव को लेके पूर्णतया रूप से haryana प्रदेश में हमारे वर्कर दिन रात मेहनत करने में लगे हुए हैं, क्योंकि प्रदेश के इलेक्शन में थोड़ा ही टाइम रहता है। और आपने देखा कि हमारे पहले माननीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी ने साढ़े नौ साल haryana प्रदेश की उस ढंग से सेवा की कि जैसे अपने प्रदेश, पूरे प्रदेश को एक परिवार समझ के, बगैर भेदभाव के, उन्होंने बगैर खर्ची पर्ची के हर बच्चे को लगाने का काम किया और जिम्मेदार को मैक्सिमम रेट देने का काम किया। उन्होंने हमारे को भी ये कहा कि हैफेड जिम्मेदार के लिए जितना बढ़िया काम कर सकती है उतना बढ़िया काम करे। और हमने जिम्मेदार को पिछले दो साल के अंदर अंदर आपने देखा कि बासमती के रेट पैंतीस सौ रुपये से लेके हमने पैंसठ सौ रुपये तक करने का काम किया और पूसा का रेट भी पैंतीस सौ रुपये लेके पाँच हजार रुपये तक करने का काम किया, जिससे पूरे haryana प्रदेश के अंदर जिम्मेदार का जो ठेका था वो बीस बीस हजार रुपये बढ़ा। माननीय ऊर्जा मंत्री और आज शहरी विकास मंत्री के दोनों पद उनके पास एक इतने गरिमापूर्ण पद हैं कि वो जो उनका तजर्बा है वो पूरे भारतवर्ष को तो फायदा मिलेगा ही, पर वो haryana प्रदेश के एक एक आदमी को, एक एक वर्कर को अच्छी तरीके से जानते हैं और वो पूर्णतया जो है haryana प्रदेश का इलेक्शन जो है उनके अंडर ही लड़ा जाएगा और वो पूर्णतया रूप से haryana प्रदेश में तीसरी बारी सरकार बनाने का काम करेंगे।
ये थे मेरे साथ हैफेड के चेयरमैन कैलाश भगत। इन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी द्वारा बुलाई गई बैठक में किन मुद्दों पर चर्चा हुई है। अनिल कुमार, टोटल न्यूज, चंडीगढ़।